Hello guys, welcome to my channel. ये देखिए, आज हमने बनाया है gajar ka halwa, जो कि इस सीज़न में सबको बहुत ही अच्छा लगता है gajar ka halwa, और बहुत ही आसान विधि से बनाया है, बहुत ही सरल तरीके से, किसी बिना मेहनत के फटाफट बनने वाला gajar ka halwa. ये देखिए, मैंने ये आधा किलो गाजर लिए हैं, इनको मैंने धो के साफ़ कर लिया है अच्छे से रगड़ के, और बस इनका ऊपर का जो छिलका है हम हल्का हल्का छील लेंगे। बिल्कुल हल्का हल्का छीलने की ज़रूरत है, ज़्यादा हमें गहराई से छीलने की आवश्यकता नहीं है। पीलर से पील कर लेंगे और सारे ये सब गाजर पील करने के बाद में अच्छे से फिर देखिए इनको अच्छे से हम साफ़ करके छील लेंगे और दोनों तरफ के दोनों तरफ के हिस्सों को हम काट के हटा लेंगे। ये देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ सामने इसकी जड़ साइड का और शुरू का हिस्सा, दोनों तरफ के कोने हम काट के चाकू से हटा लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से काट दूंगी मैं दोनों तरफ से। इस तरीके से मैंने करके ये देखिए साफ करके सारी रख ली हैं। और बस इनके हम ये लाल वाला हिस्सा अलग निकाल लेंगे। हमें केवल इनका जो सफ़ेद वाला हिस्सा है वो बिल्कुल अलग कर देना है। ये देखिए, जो कच्चा हिस्सा है वो मैं इसमें काट लूँगी और जो थोड़ा टाइट होगा वो हिस्सा मैं बीच से हटा दूँगी। ये देखिए, अगर आपकी गाजर का हिस्सा सफ़ेद वाला जो वाइट वाला बीच का हिस्सा है अगर बहुत सॉफ्ट है तो आप इसको डाल सकते हैं, नहीं तो अगर टाइट है तो आप इसको हटा दीजिए। ये देखिए, इस गाजर में ये टाइट था, काफ़ी काफ़ी कड़ा कड़ा था, ये गलने में दिक्कत होती इसलिए मैंने इसको हटा दिया है। ये देखिए, इस तरीके से बाकी फिर छोटे टुकड़े कर लेंगे हम गाजर के इसी तरीके से सारी गाजर में। ये देखिए, मैं एक और आपके सामने काट के दिखा रही हूँ। इस गाजर को भी पहले मैंने बीच के दो हिस्से किए हैं और जो मोटा हिस्सा है इसका नीचे वाला केवल हिस्सा टाइट है तो वो मैं चाकू से इस तरीके से ये देखिए निकाल दूंगी और बस बाकी गाजर मैं रफली ऐसे ही काट लूँगी। मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगी लास्ट में, वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगी कि आपको इस गाजर के हलवे को और भी आसान तरीके से कैसे बना सकते हैं। ये देखिए, फिर इसके भी हिस्से को मैं अच्छे से निकाल दूंगी और बस इसको भी रफली ऐसी तरीके से चॉप कर लूँगी। इस तरीके से मैं देखिए अभी सारी गाजर चॉप करके आपको तब दिखा रही हूँ। ये देखिए, सारी गाजर चॉप कर ली है और इसको हम कुकर में डाल देंगे सारी गाजर को। और बस इसमें मैंने दूध डाला है। ये देखिए, करीब डेढ़ कप दूध डाल दिया है मैंने इसमें, नाप के डेढ़ कप दूध डाल दिया मेद मलाई। और इसमें मैंने ये डेढ़ चम्मच घी, बिल्कुल सादा वाली चम्मच है जो स्टील वाली चम्मच है, उससे नाप के मैंने डेढ़ चम्मच घी, देसी घी इसमें डाल दिया है। और बस इसको कुकर को अब बंद करके हम गैस पे चढ़ा देंगे। पहले मैं हाई मीडियम पे आंच पे इसको दो से तीन सीटी लगाऊंगी और उसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ उतारने के बाद कि ये कैसा हो जाता है। ये देखिए, ये इस तरीके से गाजर हो चुकी हैं, गाजर अच्छे से गल चुकी हैं, दूध भी थोड़ा गाढ़ा हो चुका है। ये देखिए इस तरीके से इनको गाजर को हम इस तरीके से दूध में चमचे से मैश कर लेंगे। इसी तरीके से देखिए चमचे से, कलछी से या मैसर से अगर आप चाहें तो उससे भी कर सकती हैं। हल्का हल्का इसे मैश करेंगे तो सारी गाजर मैश हो जाएंगी अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और बस इसी तरीके से देखिए, अभी तक जो मेरे चैनल पर नया हो, जिसने अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो, तो वो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले और बेल आइकन दबा ले, जिससे आगे आने वाली अच्छी अच्छी रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। ये देखिए इस तरीके से फिर मैंने दोबारा गैस पे चढ़ा दिया है इसको और फुल आंच पे रखा हुआ है और इसको हम खोलने देंगे। इसमें आधी चम्मच मैंने इलायची पाउडर डाल दिया है और बस इसको खोलने देंगे, गाढ़ा होने देंगे। यदि आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसको शेयर करिएगा और लाइक भी करिएगा। देखिए, और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। ये मैंने चौथाई कप चीनी ली है, वन फोर्थ कप चीनी ली है और ये थोड़ा गाढ़ा होने के बाद इसमें मैं ये चीनी डाल दूँगी और इसको अच्छे से मिला देंगे। फुल आंच पे ही रखा है मैंने ये बिल्कुल। और बस इसको अब हमें गाढ़ा करना है केवल, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। टोटल 20 से 25 मिनट में मेरा हलवा तैयार हो गया था। ये देखिए इस तरीके से इसको फिर अच्छे से थोड़ा सा मैश करते जाएंगे और इसको मिलाते जाएंगे और इसको अच्छे से अब खौलने देंगे। देखिए गाढ़ा हो जाएगा, बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है। चीनी डालने के कुछ देर बाद ही ये हमारा हलवा अच्छे से तैयार हो जाता है और बस अब ये पूरी तरीके से गाढ़ा हो जाएगा इस बार खौलने से थोड़ा सा और, और हमारा हलवा टेस्टी तैयार होगा। इसमें एक बार आप बना के देखकर जब खाएंगे इसको बनाकर तो बहुत ही टेस्टी लगता है। जो कि हम इतनी मेहनत से हलवा बनाते हैं वो इतना टेस्टी नहीं लगता है, जो कि इतना फटाफट तैयार होने वाला हलवा बहुत स्वादिष्ट लगता है। ये देखिए मैंने इसमें ज़्यादा घी भी नहीं डाला है, बस उतना ही घी इसमें डाला था और इसी में ये बहुत अच्छे से तैयार हो गया है। ये हलवा मेरा तैयार हो चुका है, इसको उतार लेंगे और थोड़ा सा घी डाल के मैं इसमें अभी थोड़ा ड्राई फ्रूट जो ऊपर से डालने हैं मुझे वो कर लेती हूँ। थोड़ी पहले मैंने गोंद ले ली है करीब दो चम्मच के लगभग, सादा वाली देखिए दो चम्मच स्टील की, वो मैंने निकाल के रख ली है गोंद। और थोड़े से काजू मुझे जो डालने हैं वो निकाल लिए हैं। घी गर्म हो जाएगा तब बस मुझे इसमें इस घी में मुझे ये घी उसमें हलवे में यूज नहीं करना है, केवल इसमें मुझे ड्राई फ्रूट्स अपने डाल के भूनने हैं। ये देखिए थोड़े से काजू डाल दिए मैंने, लो मीडियम आंच पर ही करूँगी सारे काम। और बस इसको थोड़ा सा फ्राई होने के बाद में निकाल लेंगे। काजू हमारे बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं। ये देखिए बस इसको एक दो बार चलाएंगे और उसके बाद ही ये काजू फ्राई हो चुके हैं और इसको हम अब अच्छे से निकाल लेंगे। ये देखिए अलग से प्लेट में निकाल लेंगे।
बस इन ये काजू मेरे अच्छे से हो चुके हैं। ज़्यादा नहीं भूनेंगे, ज़्यादा भूनने से इसका टेस्ट चेंज हो जाएगा। और इन काजुओं को मैं अच्छे से अलग प्लेट में निकाल लूँगी और फिर इसके बाद थोड़ा सा घी को तेज़ गरम कर लूँगी, आंच को थोड़ा बढ़ाकर, और फिर मीडियम आंच पे कर दूँगी मैं, हाई मीडियम पर। इसको थोड़ा गर्म करने के बाद और फिर इसमें हम ये देखिए काजू भुन के अलग रखे हैं। और बस अब मैं इसमें गोंद डाल दूँगी। ये देखिए मैंने सारी गोंद डाल दी है इकट्ठी। और बस इसको थोड़ा चलाने के बाद गैस को मैं ऑफ़ कर दूँगी और गैस ऑफ़ हो गई है। और बस हमारी ये देखिए कितनी अच्छी फूली फूली गोंद, अच्छे से फूले गोंद के तैयार हो गए हैं। और इसको भी मैं निकाल लूँगी। ये देखिए ये गोंद भी हमारी अच्छे से तैयार हो गई है। इसको अच्छे से निकाल के अलग कर लेंगे। घी का इस्तेमाल हम घी में उसमें हलवे में नहीं करेंगे हमारा, नहीं तो काफ़ी घी हो जाएगा। मैंने बहुत कम मात्रा में घी डालकर हलवा बनाया है। ये देखिए अब मैं इसको एक बाउल में हलवा निकाल लेती हूँ आपके सामने। ये देखिए सर्व करने के लिए मैंने बाउल में निकाल लिया है हलवा। और मैंने आपको बोला था कि मैं लास्ट में आपको बताऊंगी कि इसको और सरल तरीके से कैसे बना सकते हैं। तो आप जिस तरीके से मैंने गाजर को दोनों तरफ से टुकड़ा हटाकर और छील कर साफ़ कर लिया था, बस उतना करने के बाद आप डायरेक्ट ही उसको कुकर में डाल दें और इसी तरीके से इसी प्रोसेस से आप दोबारा उसको फिर बना लें तो वो भी हलवा इसी तरीके से अच्छा टेस्टी बनेगा। उसमें आपको चॉप करने की भी आवश्यकता नहीं है और खोया भी डालने की आवश्यकता नहीं है। खोए बिना ही बहुत ही टेस्टी लजीज हलवा तैयार होता है। बस देखिए ऊपर से इसमें हमने सजाने के लिए, इसको डेकोरेट करने के लिए काजू और गोंद का इस्तेमाल कर लिया है। और ये डालने के बाद हमारा हलवा बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस, स्वादिष्ट लगता है। ये देखिए मुझे पता है आप देखते ही इसको तुरंत बनाएंगे और इसको खाकर देखेंगे कि ये आपको कैसा लगा। बहुत ही टेस्टी लगेगा। मुझे कमेंट कर कर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ये देखिए बहुत ही टेस्टी स्वादिष्ट रेसिपी गाजर के हलवे की तैयार है। Thank you मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए।